हलो मेरे दोस्तों कैसे हैं आप मैं शेफ नितिन जैन एन जे सिंपली कुलीनरी में आपका स्वागत करता हूं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए रेस्पी नोट करिए और चलिए फिर आज की रेस्पी की और आज हम क्या बनाने जा रहे हैं आज हम बनाने जा हैं लेमन कट जो आप जो फूट टार्ट बनाते हैं उसके अंदर पाई के अंदर प्रॉफिट रोल्स और भी किसी फिलिंग के साथ आप इसको यूज कर सकते हैं ये मीठी और खटी दोनों ही स्वाद में होती है और इसका स्वाद जो है वो आपको बिलकुल अलग नजर आ करते हैं बहुत ही असान तरीका है इसको बड़े अराम से बना सकते हैं और कोई काम करते हुए भी बना सकते हैं डबल बॉइलर बनाएंगे जिसमें की बेस जो आपका पैन है उसमें पानी होगा दूसरे बॉल में सारे इंडीडेंस इकसर डाल देंगे और उसको मिध्यम आ क्रेकाम से आपसे आप लूपर मास्किंझ करनेरे में पाई में प्रॉफित रोल में बैट में कैसे भी अधा दी है करके अपा सकते हैं यह जब अपकता जाता है आप इसको मिक्स करेंगे तो वह बाकी मिक्षर के साथ प्रॉपरली मिल जाएगा अभी तो इसमें बटर जो है सॉफ्टो के मेल्ट हो रहा है और फिर दिर जब अंड़ा पकेगा शुकर मेल्ट होगी तो इसका वॉल्यूम जो है इसकी जो डेंसिट तत्यों नहीं है कि किसने इसको इन्वेंट किया दूसरे तत्यों की तरफ से माने तो इसका जो फस्ट प्रिप्रेशन है वह इंगलेंड में मिस्टर कोईकर 18th century में इसको इन्वेंट किया और अपने ट्रेवलिंग के दौरान वह जब नॉर्थ अमेरिका में पहुचे तो 17 1874 में उन्होंने वहाँ पे इसको लोगों के साथ शेयर किया और जो लेमन कर्ड है वो उत्तरी अमेरिका से बहुत ज्यादा पॉपलर हुआ क्योंकि इसके वर्जन मना दी गए पाई में टार्ट में फिलिंग्स में एन लॉट अफ तिंग्स देवलप एक बहुत अच्छी युएस की जो प्रिप्रेशन है की लेमन पाई क्योंकि वहाँ के लेमन जो है वो अच्छे होते हैं और वहाँ पे उन्होंने एक डिश इनवेंड करह सिरा की उसमें लेमन कर्र में जो उसको यूज करके लेमन कर बनाए जाता है अब अगर आप बॉल को देखेंगे तो धीरे धीरे इसमें थिकनस आ रही है क्योंकि साइड में जो है वो अंड़ा पक रहा है चीनी मेल्ट हो चुकी है और बाकी सारे मिक्षर होने के बाद उसका जो डायूशन है वो बन रहा है अब धीरे धीरे ये गाड़ा होता जाएगा और गाड़ा होने के बाद जब आप इसको देखेंगे पूरा इसमें अंड़े की स्मेल नहीं आएगी क्योंकि आपने इसमें लेमन डाला हुआ है वेनिल एसंस डाला हुआ है दोनों चीज़े डालने से वो इसमेल नहीं रहेगी प्लस ये जब गाड़ा हो जाएगा तो इ इसको बीच-बीच में मिक्स करना बहुत ज़रूरी होता है जिससे की जो मिक्षर है वो पूरी तरीके से मिलता जाए और आपको आइडिया हो जाए कि इसको कितना पकाना है बट जब आप इसको पकाएंगे तो इसका जो गाड़ा पन है जैसे हम दही फेटते हैं उसके जो ठंडा करेंगे इसको एकदम ठंडा करना होता है अगर आप इसको ठंडा करने रख रहे हैं तो उपर या तो हलका सा बटर पेपर लगा दें इसके उपर नहीं तो इसके उपर थोड़ा सा बटर छोड़ दें जिससे की बटर की जो लेयर है वो बनी रहेगी तो जो उपर से जो परत जमती है ठंडा होने के बाद वो नहीं जमेगी दोस्तो जनरली होटल्स में रेस्टोरेंट्स में जो लेमन कड बना के रखते हैं वो इसलिए कोकि यह सब्स्ट्यूट है बहुत सारी प्रिप्रेशन का इसको अलग लग तरीके से लोग इसको यूज करते हैं कई लोग चोकलेट्स में जो प्रालीन्स मनाते हैं उसको लीकियर के साथ एड़ करके और चोकलेट्स के अंदर फिलिंग करने में भी यह बहुत ज़्यादा काम आता है और उसका टेस्ट भी आता है चौकलेट का आईक अपना टेस्ट होता है और लेमन कट जब बस्ट होता है माउथ के अंदर तो उसका स्वाद एक अलग ही लेवल पे होता है दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आपको मेरा यह चोटा सा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा अगर मेरा वीडियो एक आपका स्वागत करता हूँ और उमीद करता हूँ कि आप मेरे वीडियो को ऐसे ही देखते रहेंगे अब मैं आपसे बिदा लेता हूँ मिलूँगा मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद NJ Spendless Eat Best